हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल VIDYA NIKETAN पे बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ सुनीता श्रीवास्तव। बच्चों, कई बार जब हम कुछ लिखते हैं तो हमें ऐसा नहीं लगता कि कोई बहुत ही लंबा वाक्य लिख दिया हो, और तब हम ये सोचते हैं कि काश पूरे वाक्य को लिखने के लिए कोई छोटा शब्द होता जिसमें पूरे वाक्य की अभिव्यक्ति भी हो जाती। तो बच्चों चलिए आज हम कुछ ऐसे शब्द सीखेंगे जो अनेक शब्दों के बदले एक शब्द लिखने से काम चल जाता है और उसे हम कहते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो चलिए हम शुरू करेंगे आज अपना पाठ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अपनी अभिव्यक्ति तथा रचना को मर्मस्पर्शी बनाने के लिए, अपने मनोभावों को संक्षेप में व्यक्त करने के लिए हमने अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का ज्ञान होना चाहिए। इससे क्या होता है बच्चों कि हम पूरे वाक्य के लिए एक छोटा सा शब्द लिख देते हैं जिससे हमारा उस वाक्य का, आ, उस वाक्य की पूरी अभिव्यक्ति उस शब्द में निहित होती है। भाव और विचारों को संक्षिप्त करके व्यक्त करने से भाषा की सुंदरता भी बढ़ जाती है। जैसे कि जिसके आने की तिथि ना हो उसे हम क्या कहेंगे? अतिथि। इसी प्रकार कुछ उदाहरण नीचे लिखे हुए हैं, आइए हम एक एक करके उन्हें पढ़ेंगे और जानेंगे कि अनेक शब्दों के एक शब्द कितने अच्छे लगते हैं और इन्हें अगर हम याद करें और अपने वाक्यों में अगर हम इन्हें, अम, लिखें तो हमारा वाक्य बहुत ही सुंदर हो जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। जो कहा ना जा सके अकथनीय, जो गिना ना जा सके अगणनीय, मन में होने वाला अंतर्ज्ञान जहाँ पहुँचा ना जा सके अगम्य, जो दिखाई न दे अदृश्य, जिसकी उपमा न हो अनुपम, खोज करने वाला अन्वेषक, जो तृप्त न हो अतृप्त, आज्ञा पालन करने वाला कहलाता है आज्ञाकारी, ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, ईश्वर में विश्वास न रखने वाला कहलाता है नास्तिक, जो ईमान से काम करता हो ईमानदार, सत्य बोलने वाला सत्यवादी, धर्म में निष्ठा रखने वाला धर्मनिष्ठ, खरीदने वाला ग्राहक कहलाता है, कम खर्च करने वाला मितव्ययी कहलाता है, जहाँ रेत ही रेत हो उसे हम मरुभूमि कहते हैं या रेगिस्तान भी कहते हैं। जो क्षमा के योग्य हो क्षम्य, जो क्षमा न किया जा सके अक्षम्य। बड़ा भाई अग्रज कहलाते हैं, छोटा भाई अनुज कहे जाते हैं। बुरे चरित्र वाला दुष्चरित्र होता है, जो जांच पड़ताल करते हैं उन्हें हम निरीक्षक के नाम से जानते हैं। देश भर में भ्रमण करना देशाटन कहलाता है। ग्राम में रहने वाला या गांव में रहने वाले को हम ग्रामीण कहते हैं। वर्ष में एक बार जो होता है उन्हें वार्षिक कहा जाता है। अपने देश से संबंधित राष्ट्रीय कहलाता है। जिसके आर पार हम देख सकते हैं उसे हम पारदर्शी कहते हैं। जो सगा भाई हो उसे सहोदर के नाम से जाना जाता है। शुभ का चिंतन करने वाला शुभ चिंतक कहा जाता है। बहुत बोलने वाला वाचाल कहा जाता है, वाचाल कहा जाता है वो। हाथ से लिखा हुआ हस्तलिखित कहते हैं उनको। मांस खाने वाले को मांसाहारी कहते हैं। जन्म से जो अंधा हो जन्मांध कहलाता है। नष्ट होने वाला नश्वर, जो कब, जो अभी पैदा हुआ हो नवजात कहलाता है। जो कड़वा बोलता है कटुभाषी कहलाता है। जल में रहने वालों को जलचर कहते हैं। आकाश में विचरण करने वालों को नभचर कहते हैं। साग सब्जी को खाने वाले शाकाहारी कहलाते हैं। जो याद रखने योग्य हो स्मरणीय, दूर की देखने व सोचने वाला दूरदर्शी, परोपकार करने वाला परोपकारी, मतदान करने वाला मतदाता कहलाते हैं। जो हर स्थान पर हो उन्हें हम सर्वव्यापी कहते हैं। जो बहुत मेहनत करते हैं उन्हें परिश्रमी कहते हैं। गुलामी का विरोध करने वाले को क्रांतिकारी कहा जाता है। समस्त विश्व में सम, समस्त विश्व से संबंधित बातों को क्या कहते हैं? अंतरराष्ट्रीय। जो आँखों के सामने हो प्रत्यक्ष कहलाता है। हित चाहने वाला हितैषी कहे जाते हैं। दूर की चीज़ दिखाने वाला दूरदर्शन कहलाता है। जो किसी के पक्ष में ना हो निष्पक्ष कहते हैं उसे हम। परिश्रम के बदले में मिलने वाला कहलाता है पारिश्रमिक। जैसे जो दिन भर मजदूर मेहनत करते हैं उनके शाम को उनको जो पैसा मिलता है वो उनका पारिश्रमिक होता है। जिसके पास धन नहीं होता उन्हें हम निर्धन कहते हैं। जो पढ़ने वाले हैं, जैसे कि आप क्या कह ले जा, कहे जाते हो आप, पाठक कहे कहे जाते हो। जो जो मान लीजिए किसी भी तरह का कोई लेख हो उसे पढ़ता हो या अखबार पढ़ता हो, उसे हम क्या कहते हैं? उनको हम पाठक कहते हैं। जो कभी नष्ट न हो, शाश्वत, जिससे जिसमें जानने की इच्छा हो, जिज्ञासु। रात्रि में विचरण करने वाला कहा जाता है निशाचर। सर्वत्र पहुँचने वाला अगोचर। किसी महापुरुष या संस्था की जन्मतिथि को जयंती के नाम से जानते हैं। संस्था का प्रधान क्या कहलाता है? अध्यक्ष। पाँच वर्ष में, पाँच वर्ष के लिए पंचवर्षीय कहलाता है। तो ये हैं हमारे अनेक शब्दों के एक शब्द और अब हम करेंगे इसके थोड़े से अभ्यास। कोष्ठक में दिए सही शब्द पर सही का निशान लगाइए। तो पढ़ने वाला क्या कहा जाएगा? अभी अभी आपको पढ़ाया हमने कि पढ़ने वाला कहा जाएगा पाठक। पढ़ने वाला पाठक।
तो देखिए यहाँ पे मैंने टिक लगा दिया है। जो गिना ना जा सके वो अगणनीय कहा जाता है। इसके बाद जल में रहने वाला जलचर, जिसके पास धन न हो निर्धन कहलाएगा। जिसके पास धन न हो वो निर्धन कहलाएगा, ये गलत है। नष्ट होने वाला नश्वर, जो ईमान से काम करता हो वो ईमानदार कहलाता है। ईमानदार में टिक लगाएँगे। इसके बाद है, वाक्यों के आधार पर एक उचित शब्द पर सही का निशान लगाइए। मोहन बहुत सोच समझकर पैसे खर्च करता है, क्या कहलाएगा वो? मोहन कहलाएगा मितव्ययी, क्योंकि सोच समझ के खर्च करने वाले को मितव्ययी कहते हैं। कबीर को मन का ज्ञान हो गया था तो क्या कहलाएँगे वो? अंतर्ज्ञान की अगम्य की अगणनीय, वो कहलाएँगे अंतर्ज्ञान। राधिका बड़ी कर, राधिका बड़ी कड़वी बानी में बोलती है, वाचाल कहलाएगी वो, कटुभाषी कहलाएगी, मृदुभाषी कहलाएगी, वो कहलाएगी कटुभाषी। कृष्ण बलराम के छोटे भाई थे, तो छोटे भाई को हम क्या कहते हैं? अनुज कहते हैं, ज्येष्ठ कहते हैं, शिशु कहते हैं, अनुज कहते हैं। छोटे भाई को क्या कहते हैं? अनुज। सुभाष सदा सत्य बोलता है, तो सुभाष क्या कहलाएगा? हमेशा जो सत्य बोले तो वो कहलाते हैं सत्यवादी। यहाँ पे है लिखा। आगे चलिए देखेंगे, मीरा कृष्ण में आस्था रखती थी। मीरा कृष्ण में आस्था रखती थी, तो मीरा क्या थी? मीरा थी आस्तिक। नेक्स्ट है, मगरमच्छ जल में रहता है, तो मगरमच्छ क्या कहलाएगा? जलचर। भगवान हर स्थान पे विराजमान होते हैं, तो भगवान क्या कहे जाते हैं? सर्वव्यापी। ताजमहल देखने योग्य है, तो देखने वो योग्य चीज को हम क्या कहते हैं? दर्शनीय। तो ये हो गया हमारा थोड़ा सा अभ्यास हमने इसमें से किए हैं। और कुछ अभ्यास जैसे एक शब्द लिखना, आलोचना करने वाले को क्या कहेंगे? आलोचक। जन्म से अंधा जन्मांध। आशा करने वाला आशावादी, जो कहा न जा सके अकथनीय। बहुत मेहनत करने वाला मेहनती। हाथ से लिखा हुआ हस्तलिखित। जो सदा सत्य बोलता हो जो सदा सत्य बोलता हो, सत्यवादी, आकाश में विचरण करने वाला नभचर। तो ये कुछ जो यहाँ पे लिखे हुए हैं, मैं चाहती थी कि ये आप ही करें, क्योंकि आप अपने पेपर की तैयारी कर रहे हैं और आप इस वीडियो को पॉज करें, उसमें से ढूंढें, लिखें इसको और याद करें। तो इससे क्या होगा, आपके परीक्षा की तैयारी में आपको बहुत मदद मिल जाएगी। और इसी तरह का एक और वीडियो मैं बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तब तक के लिए आप इनसे आ, इस वीडियो को पॉज करके और अनेक शब्दों के एक शब्द आज ही तैयार कर लें। ठीक है बच्चों? ठीक है बच्चों, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अगर आपको अच्छा लगा हो, समझ आया हो, तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी बताएं और कमेंट बॉक्स में मुझे मुझे ज़रूर लिख कर बताएं कि मैंने कैसा पढ़ाया। तब तक के लिए thank you बच्चों, अपना ध्यान रखिएगा और अपने पेपर की अच्छी तैयारी कीजिएगा।